नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Auto parts business के बारे में। दोस्तों Auto parts business के बारे में मैं ऑलरेडी दो वीडियो बना चुका हूं। एक वीडियो में Auto parts business के बारे में बताया था, दूसरी वीडियो में Auto parts business में कौन कौन से प्रोडक्ट आपको जरूरी है शुरुआत में अपनी शॉप पर, उसके बारे में बताया था। लेकिन दोस्तों Auto parts business की जो वीडियो थी, बहुत सारे लोगों के बहुत सारे क्वेश्चन थे और दोस्तों आज इस वीडियो में Auto parts business के बारे में मैं कुछ डिटेल में आपको बताने वाला हूं। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आएगी, आपको इस वीडियो में यूजफुल चीज़ें मिलेंगी। तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखते रहना। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले एक रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलेगी। सबसे पहले सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों नोटिफिकेशन बेल आइकन ऑन कर लेना, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलेगी वीडियो की। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको कुछ और चीज़ें बताता हूँ Auto parts business के बारे में। दोस्तों Auto parts business आप चार तरह से अपना स्टार्ट कर सकते हो। सबसे पहले आप क्या कर सकते हो, एक स्पेयर पार्ट्स स्टोर ओपन कर सकते हो। अब दोस्तों आप स्पेयर पार्ट्स स्टोर ओपन कैसे कर सकते हो? आप जैसे कि आपके पास कोई बड़ा शहर है, लाइक दोस्तों आप वहां से हीरो, होंडा, बजाज, ये जितनी भी कंपनी होती है इनके जो प्रोडक्ट होते हैं इनको खरीद के ला सकते हो किसी बड़े इंसान से जो रिटेलर है इन चीज़ों का, वहां से आप इन सामान को, इन प्रोडक्ट्स को खरीद के ला सकते हो और अपने शहर में बेच सकते हो। पहला ऑप्शन ये है आपके पास, आप थोक में लेके आइए और आप फिर उनको कस्टमर तक पहुंचा सकते हो। उसके बाद दोस्तों कस्टमर को पहुंचाने का मतलब आप अपना स्टोर खोल लीजिए और कस्टमर आपसे खुद लेने आएगा। और दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास है कि आप साथ में वर्कशॉप ओपन कर सकते हो। आप एक ऑटो पार्ट्स स्टोर तो ओपन कर सकते हो, साथ में वर्कशॉप भी स्टार्ट कर सकते हो। अब दोस्तों वर्कशॉप से मेरा मतलब है कि जैसे अगर आप टू व्हीलर का ऑटो पार्ट्स ओपन करना चाहते हो तो आप टू व्हीलर की रिपेयरिंग भी दे सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर दो चीजें हैं, हो सकता है कि आपको ऑटो पार्ट्स रिपेयरिंग नहीं आती हो, हो सकता है दोस्तों आपको आती हो, आती है तो दोस्तों आप ओपन कर सकते हो वर्कशॉप, साथ में फिर ऑटो पार्ट्स स्टोर ओपन कर सकते हो। अगर नहीं आती उसमें भी दोस्तों दो बातें हैं। पहला बात यह है कि आप हो सकता है कि सीखना चाहते हो, तो दोस्तों यहाँ पर दूसरी बात यह है कि आपका कोई इंटरेस्ट ही ना हो कि आप ऑटो पार्ट्स सीखो। तो दोस्तों यहाँ पर हम दोनों के बारे में बात कर लेते हैं। अगर दोस्तों आप वर्कशॉप खोलना चाहते हैं ऑटो पार्ट्स स्टोर के साथ में, तो अगर आप सीखना चाहते हैं रिपेयरिंग करना, अगर दोस्तों कोई ऐसा इंसान है जो बंदा जैसे अगर आप टू व्हीलर का वर्कशॉप ओपन करना चाहो तो आप टू व्हीलर, वो बंदा टू व्हीलर में मास्टर है, ठीक है, वो खुद एक मैकेनिक है, तो आप उसके अंडर रहकर काम सीख सकते हो। आपको टाइम लगेगा लेकिन दोस्तों इसमें 6 महीने 1 साल, 6 महीने से लेकर दोस्तों 1 साल तक लग सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर आप सीखना नहीं चाहते हो लेकिन आप वर्कशॉप भी ओपन करना चाहते हो तो आप क्या कर सकते हो, आप किसी मैकेनिक से दोस्तों बात कर सकते हो, उसे बोल सकते हो कि तुम अपना वर्कशॉप खोल लो, तुम्हारे साथ मैं ऑटो पार्ट्स स्टोर ओपन कर लूंगा, हम दोनों मतलब साथ में काम कर सकते हैं।
आप अपना प्रॉफिट देखना, आप मतलब जैसे अगर कोई बंदा कोई बाइक सही कराने आता है, ठीक है, वो आपसे बाइक सही कराएगा, लेकिन वो अगर जो भी उसमें प्रोडक्ट की जरूरत होगी वो बंदा मेरी शॉप से उस प्रोडक्ट को लेगा। तो ऐसे आप डील कर सकते हो। तो यहाँ पर ये दूसरा ऑप्शन हो गया। पहला हो गया ऑटो पार्ट्स स्टोर, आप डायरेक्ट सिर्फ ऑटो पार्ट्स स्टोर ओपन कर सकते हो। दूसरा ये है कि आप साथ में वर्कशॉप भी ओपन कर सकते हो। थर्ड ऑप्शन दोस्तों ये है कि आप किसी भी कंपनी की फ्रेंचाइजी ले सकते हो, लाइक आप हीरो की, होंडा की, बजाज की या रॉयल इनफील्ड की, इन लोगों की दोस्तों आप फ्रेंचाइजी ले सकते हो ऑटो पार्ट्स की, इनके पार्ट्स की फ्रेंचाइजी आप ले सकते हो। लेकिन दोस्तों इसमें थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा होता है, थोड़ा नहीं, इसमें फ्रेंचाइजी लेने में आपका इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा होता है। तो दोस्तों इसमें इन्वेस्टमेंट होता है 15 से लेकर 20 लाख। तो इतने पैसे शायद दोस्तों अगर आपके पास हो तो आप कर सकते हो, नहीं तो दोस्तों ये फ्रेंचाइजी वाला ऑप्शन आप, ऐसा भी नहीं है कि आपको फ्रेंचाइजी लेना जरूरी है। अगर आपके पास दोस्तों आप इतना काम कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों उनकी बहुत ज़्यादा बहुत टर्म एंड कंडीशन होती है, लाइक आपके पास इतना एरिया होना चाहिए, आपके पास ये होना चाहिए, आपके पास आप इतने रुपए के आपको ये प्रोडक्ट खरीदने होंगे, ठीक है। तो दोस्तों आपको फ्रेंचाइजी लेने में इन्वेस्टमेंट ज़्यादा करना होगा, मैं ये बता रहा हूँ, ठीक है। फ्रेंचाइजी ऐसा नहीं कि दोस्तों फ्रेंचाइजी लेना बेकार है, दोस्तों फ्रेंचाइजी लेना बहुत अच्छा होता है। अगर आप फ्रेंचाइजी ले लेते हो तो एक होता है कि आपके एरिया में उस चीज़ को आप ही बेचोगे, ठीक है, उस कंपनी को, तो ये चीज़ें होती है। लेकिन दोस्तों इसमें इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होता है, तो इसको आप बाद में सोच सकते हो। पहले आप एक स्पेयर पार्ट्स की दुकान खोल सकते हो, शॉप स्टोर खोल सकते हो, जहां पे आप सारी कंपनियों के, एक जो बंदा ऑलरेडी फ्रेंचाइजी ले रखी है या आपके पास में कोई ऐसा बड़ा शहर है जहां पे इनके प्रोडक्ट मिलते हैं कम रेट में, आप वहां से प्रोडक्ट लाकर कस्टमर तक पहुंचा सकते हो। उसके बाद दोस्तों आपके पास लास्ट ऑप्शन ये होता है कि आप ऑनलाइन शॉप खोल सकते हो, आप ऑनलाइन अपने प्रोडक्ट बेच सकते हो। अब दोस्तों ऑनलाइन आप बोलोगे, अब दोस्तों मैं आपको ऑनलाइन में एक बात बता देता हूँ कि ऑनलाइन इतना सक्सेस नहीं है ऑटो पार्ट्स के मामले में। ऑनलाइन कौन सी चीज़ें बिकती हैं वो बता देता हूँ। ऑनलाइन वो चीज़ें बिकती हैं दोस्तों जो ऑफलाइन इतनी जल्दी अवेलेबल नहीं होती हैं या हर जगह ऑफलाइन अवेलेबल नहीं होती हैं। लाइक जैसे जो एक्सपेंसिव गाड़ी होती हैं, कार हैं, बाइक हैं, उनके प्रोडक्ट ऐसे होते हैं जो ऑफलाइन नहीं मिल रहे हैं, वो ऑनलाइन लोग बाग खरीदते हैं। या दोस्तों आपको मालूम है कि बाइक में कुछ एडिशनल लोग बाग डेकोरेट करते हैं, कार को डेकोरेट करते हैं, तो वो ऑफलाइन नहीं मिलती हैं। मोस्टली अच्छी अच्छी चीज़ें, ऐसी चीज़ें जो एडिशनल होती हैं बाइक में, जो एडिशनल हैं, तो कार में जो चीज़ें एडिशनल हैं वो ऑफलाइन नहीं मिल रही हैं, तो वो चीज़ें ऑनलाइन खरीदी जाती हैं। तो आप उनका ऐसे अगर आप ऑनलाइन बेचना चाहो तो ऐसे ऑनलाइन भी बेच सकते हो, लेकिन ऑनलाइन इतना सक्सेस नहीं है अभी ऑटोमोबाइल। तो अगर आप दोस्तों ऑटोमोबाइल बिजनेस करना चाहते हो तो इन तीनों जो ऑप्शन बताए हैं वो तीनों ऑप्शन आपके लिए बेस्ट हैं। तो अब हम ये तो हो गए दोस्तों टाइप ऑफ automobile business के कौन कौन से ऑटोमोबाइल बिजनेस आप स्टोर आप automobile business start कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों आ जाती है कि इन्वेस्टमेंट की बात। इन्वेस्टमेंट मैंने फ्रेंचाइजी वाली बता दी। अब दोस्तों अगर आप एक स्टोर खोलना चाहते हो जहां पे आप सारे पार्ट्स एक जगह से लेके आओगे, उसे बेचोगे, तो वहां पर दोस्तों आपके इन्वेस्टमेंट की जरूरत होती है, ज़्यादा नहीं, सिर्फ 1 लाख से 2 लाख, इतने में आप अपना एक स्टोर खोल सकते हो। अब दोस्तों अगर आप इतने में अपना एक शुरुआत में इतना इन्वेस्टमेंट कर दो ना तो बहुत होता है। आपके इतने रुपए में दोस्तों क्या क्या आ जाएगा वो बता देता हूँ। इतने रुपए में आपको दोस्तों अगर आपके पास कोई शॉप नहीं है तो आप शॉप का जो रेंट है वो इंक्लूड है इसमें। आप दोस्तों जितने भी रनिंग पार्ट्स होते हैं बाइक के वो आ जाएंगे, ठीक है। जितनी भी शुरुआत में चीज़ों की ज़रूरत होती है वो चीज़ें आ जाएंगी। और दोस्तों अगर आपको ये जानना है कि कौन कौन से प्रोडक्ट ज़रूरी होते हैं, कौन कौन से आपके स्टोर में प्रोडक्ट होने चाहिए, तो दोस्तों उसकी वीडियो मैं उस पर वीडियो बना चुका हूं कि कौन कौन से प्रोडक्ट आपके ऑटो स्टोर में होनी चाहिए। वो वीडियो आप इस वीडियो के बाद देख सकते हो, नीचे मैं उसकी लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। अब दोस्तों देखो मैं एक बात बता देता हूं यहाँ पर, आप एक छोटे से स्टोर से शुरुआत करिए, लेकिन दोस्तों अगर आप मेहनत से करोगे ना, हो सकता है दोस्तों आपको 6 महीने अपने घर से पैसे लगाने पड़े, आपका कुछ आउटपुट ना आए। Auto parts business को स्टेबल होने में 6 महीने लगते हैं। 6 महीने अगर आपने अच्छे से काम कर लिया तो दोस्तों आपका क्या होगा, आप ऑलरेडी ग्रो कर जाओगे मार्केट में, फिर लोगों से आप कनेक्ट हो जाओगे। और दोस्तों मैं यहाँ पर एक छोटी सी बात बता देता हूं कि अगर आपको Auto parts business store अगर आपको बड़ा करना है ना, अगर आपको अच्छा प्रॉफिट लेना है, आपको एक अच्छे लेवल पे लेके जाना है, अगर आप चाहते हो कि आपके स्टोर में आज जो आप शुरुआत 1 या 2 लाख से कर रहे हो, आने वाले 5 साल बाद अगर आपकी वही स्टोर, आपके जो आज 1 लाख के प्रोडक्ट हैं आपके स्टोर के अंदर, आने वाले 5-6 साल बाद आप अपने अंदर अपने घर से कुछ ना लगा के उसी के प्रॉफिट से उसमें जो प्रोडक्ट हो वो 10 लाख के हों, 12 लाख के हों, आप दोस्तों एक छोटी से लेवल से अपने स्टोर को एक बहुत बड़ा बनाना चाहते हो तो दोस्तों बहुत सारी चीजें हैं जो आपको अपने माइंड में रखनी होंगी। लाइक दोस्तों सबसे पहले आपका बिहेवियर। दोस्तों मैंने बहुत सारे लोग ऐसे देखे हैं जो कस्टमर से, अगर कस्टमर उनसे कुछ लेने जा रहा है ना कोई पार्ट्स, तो वो ऐसे बिहेव करते हैं जैसे वो हम पे एहसान कर रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर कस्टमर कभी उसकी शॉप पे वापस नहीं जाता है। दोस्तों आपका बिहेवियर ऐसा होना चाहिए, चाहे बंदा 10 रुपए का प्रोडक्ट लेने आया है, चाहे एक स्प्रिंग लेने आया 10 रुपए की, लेकिन आपका जो बिहेवियर होना चाहिए ना वो बहुत अच्छा होना चाहिए उसके रिगार्डिंग। आप वो बंदा ऐसा बिहेवियर अगर आप रखोगे ना अच्छा, तो वो बंदा खुद तो दोबारा आपकी शॉप पे आएगा, 10 लोगों को रिकमेंड करेगा। और दोस्तों ऑटो पार्ट्स में एक चीज जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारी चीज़ें दोस्तों ऐसी होती हैं जो ओरिजिनल नहीं होती हैं, लेकिन सेम टू सेम एक नॉर्मल बंदा डिफरेंस नहीं निकाल सकता है कि ये डुप्लीकेट ये नॉर्मल, कि इनमें से क्या डिफरेंस है, दोनों एकदम सेम लगती हैं। वहां पर दोस्तों आपको क्या करना है, अब डुप्लीकेट चीज आती है 50 रुपए की, ओरिजिनल चीज आती है दोस्तों 400 रुपए की। सपोज करिए दोस्तों इतना डिफरेंस होता है ऑटोमोबाइल बिजनेस में। तो दोस्तों बंदे क्या करते हैं, कोई बंदा आया, उसने बोला मुझे ओरिजिनल ये चीज दे दीजिए, ये प्रोडक्ट चाहिए मुझे, लाइक इंडिकेटर चाहिए, कुछ और चाहिए। तो वो बंदा इंडिकेटर चाहिए, 200 रुपये इंडिकेटर का चार्ज कर रहा है ओरिजिनल का, लेकिन वो 50 वाला, 30 वाला, 30 वाला भी इंडिकेटर आता है जो बिल्कुल ओरिजिनल जैसा लगता है, 30 रुपए का इंडिकेटर दे रहा है। तो दोस्तों इससे क्या होगा, वो बंदा कभी उसकी दुकान पे वापस नहीं आएगा। या हो सकता है कि वो बंदा उसको इतनी समझ ना हो, वो ले जाए, 10 दिन बाद खराब हो जाए या कुछ और दिक्कत आ जाए। तो वो कहते हैं ना कि कस्टमर का जो ट्रस्ट होता है वो जीतना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। दोस्तों ऑटोमोबाइल बिजनेस में ही नहीं, कोई भी बिजनेस हो, अगर आप कस्टमर का ट्रस्ट जीत लेते हो ना, आप उस बिजनेस में सक्सेसफुल हो जाते हो। अगर आप कस्टमर का ट्रस्ट नहीं जीतते हो ना, तो आप दोस्तों हो सकता है कि आज 30 रुपए का प्रोडक्ट बेच के 200 रुपए में आपको खुशी मिले, लेकिन जेन्युइनली आपको खुशी नहीं मिलेगी। आप किसी बंदे को आपने झूठ बोला है, किसी बंदे को आपने बेवकूफ बनाया है, वो बेवकूफ बन गया बेचारा। सपोज अगर आप भी जाते हो ना दोस्तों किसी प्रोडक्ट को लेने और कोई बंदा आपको बेवकूफ बना देता है और 10-15 दिन बाद वो खराब हो जाता है, या आपको पता चलता है यार ये तो ओरिजिनल है ही नहीं, तो आप उस बंदे की शॉप पर कभी नहीं जाओगे और 10 लोगों से मना करोगे कि भाई सबकी शॉप पे चले जाना, लेकिन उस बंदे की शॉप पे मत जाना। तो दोस्तों ये चीज़ें ध्यान रखना कि अपनी शॉप में ओरिजिनल चीज़ रखना। अगर if any chance duplicate भी रखनी होती है, क्योंकि हर बंदा ओरिजिनल एफर्ट नहीं कर पाता है, क्योंकि हम लोग ऐसे हैं दोस्तों कि हो सकता है किसी बंदे के पास पैसे हैं ज़्यादा, किसी के पास नहीं है, क्योंकि डुप्लीकेट और आपके ओरिजिनल में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है प्राइस का ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर। एक चीज़ जैसे कि मैंने इंडिकेटर की बताया, 30 रुपये का डुप्लीकेट आता है तो 200 रुपये का ओरिजिनल भी आता है, तो ये बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। तो हो सकता है बंदा 30 रुपये का लेने आए तो उसे बता दो, अगर डुप्लीकेट दे रहे हो ना तो बताओ उसे कि भाई ये डुप्लीकेट है, और लेकिन आपका बिहेवियर, वे ऑफ टॉकिंग ऐसा होना चाहिए कि उस बंदे को समझ आए, उस बंदे को लगे कि हाँ बंदा सही कह रहा है, फिर वो खुद डिसाइड करे। तो आप 50 रुपये की चीज़ को 70 में बेच लो, 80 में बेच लो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक साथ इतना प्रॉफिट ना कमाओ कि आज ही शॉप आपने ओपन करी है और आने वाले 6 महीने बाद वो शॉप बंद हो जाए, शॉप बंद करनी पड़े। कि अगर आपको आज आपने 1 लाख रुपए लगा दिए तो एक महीने में आपको वो 1 लाख रुपए रिटर्न चाहिए, भाई ऐसा नहीं होता। धीरे धीरे बिजनेस ग्रो करोगे ना तो आने वाले 5-6 साल बाद दोस्तों आपका स्टोर इतना ज्यादा मैक्सिमाइज हो जाएगा जो आप उम्मीद भी नहीं कर रहे होंगे। बस लोगों से कनेक्ट करना सीखो कि लोगों को कैसे उनका ट्रस्ट जीता लाए, लोगों से कैसे कनेक्ट हुआ जाए, वो क्वालिटी आपके अंदर होनी चाहिए। अब दोस्तों कुछ टेक्निकल बातें कर लेते हैं। ये तो ओवरव्यू था, मतलब ये चीज़ें तो आपको पता होनी चाहिए। अब टेक्निकल बिजनेस के बारे में बात कर लेते हैं। अगर आप कोई स्टोर ओपन करना चाह रहे हो ना, सबसे ज़्यादा आपको जरूरी होती है कि उस बिजनेस को, उस स्टोर के लिए आपको मार्केट रिसर्च करो। लाइक दोस्तों आपको एरिया डिसाइड करो कि आपका बिजनेस जो आप ये स्टोर ओपन करोगे इसका एरिया कहाँ होना चाहिए, कहाँ आप इस बिजनेस को स्टार्ट कर रहे हो, ये चीज़ बहुत ज़्यादा जरूरी है। दोस्तों ऑटोमोबाइल स्टोर, सॉरी दोस्तों ऑटो पार्ट्स स्टोर है ना, इसका जो आपका स्टोर की लोकेशन है बहुत ज़्यादा मैटर करती है। तो सबसे पहले जो लोकेशन है वो एक ऐसी लोकेशन होनी चाहिए जहां पर बहुत सारे वर्कशॉप हों। आपका अगर आप खुद अपना वर्कशॉप खोलना चाह रहे हो तो ऐसी जगह हो कि जहां पर लोग कनेक्ट कर पाएँ, आपके पास आ पाएँ। आप ऐसी जगह मत खोलिए जहां लोग आ ही ना पाएँ। अगर आप स्टोर खोल रहे हो, आप वर्कशॉप नहीं खोल रहे हो, तो ऐसी जगह खोलिए जहां पर वर्कशॉप ऑलरेडी बहुत सारे हैं। आप जरूरी नहीं है दुकान खरीदो, आप दुकान रेंट पे भी ले सकते हो। दुकान आजकल मोस्टली रेंट पे मिल जाती है, ठीक है, ये चीज ध्यान रखिए। दूसरी बात, प्रोडक्ट डिसाइड करना कि कौन कौन से प्रोडक्ट सबसे ज्यादा बिकेंगे, बहुत ज्यादा जरूरी है। मैं बता रहा हूं कि मैं ऑलरेडी इस पर वीडियो बना चुका हूं, आप देख सकते हो उन प्रोडक्ट्स के बारे में, लिंक डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के बाद देख लेना। और दोस्तों उसमें हो सकता है कुछ प्रोडक्ट ऐसे हैं जो शायद आपके एरिया में रिलेट ना कर पाए, और ये चीजें तो दोस्तों आपको धीरे धीरे ही समझ में आएंगी। सबसे पहले आप रनिंग पार्ट्स लेके आइए, मैंने उस वीडियो में सारी चीजें बताई हैं कौन कौन से रनिंग पार्ट होते हैं, क्या होता है, तो आप उस वीडियो को देख सकते हो। तो रनिंग पार्ट होना तो बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। और उसके बाद आप ऑब्जेक्ट करिए कि आप कितनी मार्केट को टारगेट करने वाले हो। आप देखिए कि आपके बिजनेस का कितना साइज होने वाला है, कितना आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, किस तरह से आपको इन्वेस्ट करना है। तो ये सारी चीजें डिपेंड करेंगी दोस्तों, हेल्प करेंगी। और दोस्तों आपको मैं बता दूं कि आप ये सारा सामान अगर आप ये खोलना चाहते हो, आप दिल्ली के आसपास रहते हो तो दोस्तों दिल्ली में एक जगह है करोल बाग, यहाँ पर दोस्तों ऑटोमोबाइल पार्ट्स मिलते हैं, बहुत सस्ती कीमत में मिलते हैं। लेकिन दोस्तों आप समझदार होने चाहिए हो, यहाँ पर बहुत सारे लोगों को दोस्तों बेवकूफ भी बनाया जाता है। दोस्तों अगर आप जाते हो, आप प्रोडक्ट के बारे में एक जगह से मत, ऐसा नहीं है कि आप किसी शॉप पे गए, आपने देखा, हाँ आपने खरीद लिया, 10 जगह ट्राई कीजिए, 10 जगह उस चीज को देखिए कितना डिफरेंस है, प्राइस में कितना डिफरेंस है, क्वालिटी में कितना डिफरेंस है, फिर खरीदिए। क्योंकि दोस्तों आप कोई बिजनेस कर रहे हो ना, स्टार्ट कर रहे हो, तो धीरे धीरे उसमें कदम रखो। वहां पर दोस्तों धीरे धीरे आप ट्राई करो, आप धीरे धीरे आप हर चीज को जो भी आप स्टेप लो, इस चीज से लो कि आप फेल ना हो। बाई चांस अगर आप दोस्तों फेल हो जाते हो किसी चीज में, एक चीज में, तो वो आपकी गलती नहीं होगी। आपको लगेगा कि मैंने अपना 100% दिया था, अगर मैं फेल हो गया तो अब इसमें कोई मेरा दोष नहीं है। लाइक अगर आप अपना 100% रहोगे ना, दोगे, तो दोस्तों फेल होने की बात ही नहीं आएगी। फेल हो मैं बात ही नहीं कर रहा दोस्तों मैं, अगर आप 100% दोगे तो फेल नहीं होगे। अगर 0.001% फेल हो जाते हो किसी चीज में तो कभी जिंदगी में रिग्रेट नहीं होगा। और दोस्तों मैं एक चीज बता देता हूं, इस वीडियो में खैर इतना ही था ये। अब मैं एक इस बिजनेस के बारे में एक चीज बता देता हूं। अगर आपके मन में है, आपको लगता है आप इस बिजनेस को ग्रो कर सकते हो, आपके अंदर जुनून है, अगर आपकी एजुकेशन जो है वो कंप्लीट हो चुकी है या आप अपनी एक अच्छी पढ़ाई नहीं कर पाए हो, अगर आप इस बिजनेस में खोलना चाहते हो, आप लगते हो आप यार फोड़ दोगे इस बिजनेस को, आपको लगता है यार मैं इस बिजनेस में आऊंगा ना तो कुछ करके दिखाऊंगा, मैं अपनी शॉप को एक आज 1 लाख रुपए की शॉप को आने वाले 5 साल बाद, 6 साल बाद, 7 साल बाद 10 लाख की, 20 लाख की शॉप बनाऊंगा। तो दोस्तों आप इस बिजनेस को ना अगर आपके दिल से है तो स्टार्ट करो। दोस्तों मेहनत से करोगे ना, दिल से करोगे ना, कोई बिजनेस में फेल नहीं होते। ऑटोमोबाइल पार्ट्स तो छोड़ दीजिए, और ऑटोमोबाइल पार्ट्स तो दोस्तों आपको पता है हर बंदे के यहाँ 3 गाड़ी, 2 गाड़ी, 1 गाड़ी तो 100% है। तो दोस्तों सर्विस कराने भी जाता है बंदा, खराब भी होती है। तो ये बिजनेस तो ऐसा है कि आने वाले टाइम में बढ़ेगा, डिमांड बढ़ेगी, घटेगी नहीं। तो बस ये चीजें ध्यान में रखिए, जो दिल आता है वो काम करिए। जिंदगी में दोस्तों कुछ फोड़ना है। अब ये बिजनेस कोई ऐसा नहीं है कि छोटा है दोस्तों। आज यहां से बंदा इतने रुपए कमा रहा है कि आज बहुत ज्यादा रुपए कमा रहा है। आप एक बंदा ना जो एक अच्छी खासी पढ़ाई करके एक अच्छे लेवल पे, वो भी नहीं कमा रहा। वो बंदा सुबह जॉब पे जाता है, शाम को आता है, वो बंदे उतने रुपए नहीं कमा रहा, वो खुश नहीं है। आप खुश रहोगे, 4 लोग आपके अंडर काम करेंगे। हो सकता है कि आज आप अकेले खुद प्रोडक्ट दे रहे हो, आज खुद सारा काम आप मैनेज कर रहे हो, लेकिन आने वाले 5 साल बाद हो सकता है आपके यहाँ 4 वर्कर काम कर रहे हो, आपको अपनी सीट से उठने की भी जरूरत ना हो, सिर्फ हिसाब करना हो। तो दोस्तों बस चीज़ों को ये ध्यान में रखिए कि ज़िंदगी में कुछ बड़ा करना है, कुछ बड़ा। आप वो सोच लीजिए कि आपको बिजनेस अगर ऑटो पार्ट्स का करना है तो इसमें भी बड़ा करना है। आज अगर मैं छोटे लेवल से बेशक स्टार्ट कर रहा हूँ, लेकिन अपने बिजनेस को मुकाम दूंगा एक। तो इस चीज़ को, इन सब चीज़ों को ध्यान में रख के आप इस चीज़ को स्टार्ट कर सकते हो, आप फेल नहीं होंगे, इस चीज़ की मैं गारंटी लेता हूँ। अगर आप दिल से काम करोगे, 100% दोगे उस चीज़ को। वीडियो अच्छी लगी है लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपसे मुलाकात होगी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों ख्याल रखिए अपना। Bye bye, take care.